Welcome to my YouTube channel. आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर आपको msc physics entrance exam से रिलेटेड सारी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है और भी ग्रेजुएशन Physics से रिलेटेड काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और यदि आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो आप उन्हें पर आई बटन के द्वारा जाके देख सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं second grade के अंदर आपका जो साइंस का syllabus रहता है उसे अपन इस वीडियो में डिटेल में समझने वाले हैं। साथ ही मैं आपको Exam पैटर्न भी यहाँ पे बताने वाला हूँ, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे और क्वेश्चन यहाँ पे कितने मार्क्स के रहने वाले हैं, कितने सेक्शन यहाँ पर हैं, तो पूरी बात अपन इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको मैं जो साइंस का Physics वाला पार्ट है उसका जो syllabus है वो आपको मैं डिटेल में यहाँ पे समझाने वाला हूँ। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको बता दूँ, जो आपका यहाँ पे साइंस का पेपर होता है उसके अंदर आपके जो टोटल मार्क्स है वो आपके 300 मार्क्स है। ध्यान रखिएगा, आपको जैसा कि पता होगा second grade के अंदर दो पेपर होते हैं। पहला पेपर आपके जीके का होता है और जो सेकंड पेपर है आपका वो सब्जेक्टिव होता है। तो सेकंड पेपर में यदि आपके पास साइंस है तो उसके अंदर आपके जो टोटल मार्क्स होंगे वो 300 मार्क्स होंगे और इन 300 मार्क्स के जो क्वेश्चन है उनको अटेम्प्ट करने के लिए आपके पास 2 आवर 30 मिनट का टाइम है। तो ध्यान रखिएगा, टाइम ड्यूरेशन जो है पेपर को अटेम्प्ट करने की वो 2 आवर 30 मिनट है, ठीक है। और टोटल मार्क्स आपके जो है वो कितने मार्क्स हैं, 300 मार्क्स हैं, ठीक है। अब ये जो 300 मार्क्स है इनको यहाँ पे तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है, ठीक है। इन 300 मार्क्स को यहाँ पे तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है। पहला जो सेक्शन है हमारे पास वो आता है secondary and senior secondary level, ठीक है। यानी कि आपकी जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का लेवल है उसके ऊपर बेस्ड यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आते हैं, यानी कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी यानी कि क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ पे बेस्ड यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो टोटल क्वेश्चन यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेंगे इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के वो आएंगे आपके 90 क्वेश्चन। ध्यान रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन है। तो आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ से आपको यहाँ पे 90 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनका जो टोटल मार्क्स का वेटेज रहेगा वो आपके 180 मार्क्स यहाँ पे रहेगा। यानी कि जो ईच क्वेश्चन है वो आपके 2 मार्क्स का यहाँ पे रहने वाला है। टोटल 90 क्वेश्चन आएंगे आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ से, ठीक है। आपका जो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल है वहाँ से आपके पास यहाँ पे 90 क्वेश्चन आएंगे और उसकी जो यहाँ पे टोटल मार्क्स रहेंगे वो आपके 180 मार्क्स यहाँ पे रहेंगे। उसके बाद आपके आता है यहाँ पे ग्रेजुएशन लेवल। तो ग्रेजुएशन लेवल के आपको यहाँ पे 40 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जिस सब्जेक्ट से आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन करी है उसके ऊपर रिलेटेड आपको यहाँ पे 40 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और टोटल मार्क्स जो होंगे इसके वो आपके 80 मार्क्स यहाँ पे रहेंगे। तो ध्यान रखिएगा 40 क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे आपके ग्रेजुएशन लेवल से और उसके जो टोटल मार्क्स होंगे वो आपके यहाँ पे 80 मार्क्स यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। तो ये दो सेक्शन तो हो गए, पहला आपका सीनियर सेकेंडरी लेवल, ठीक है, और उसके बाद आपका ग्रेजुएशन लेवल, ठीक है। तो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल से आपके पास यहाँ पे 90 क्वेश्चन आ रहे हैं और जो आपका ग्रेजुएशन है उससे यहाँ पे 40 क्वेश्चन आएंगे, जिनका जो वेटेज है वो 80 मार्क्स यहाँ पे रहेगा, ठीक है। और हमारे पास जो तीसरा सेक्शन है वो आपके पास रहता है टीचिंग मेथड का। तीसरा सेक्शन आपके पास रहेगा यहाँ पे टीचिंग मेथड का। जो सब्जेक्ट आपने चूज किया उससे रिगार्डिंग यहाँ पे जो टीचिंग मेथड है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके अंदर आपके पास यहाँ पे 20 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। जो टीचिंग मेथड है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनका जो वेटेज है वेटेज है वो आपके पास यहाँ पे 40 मार्क्स रहेगा, ठीक है।
तो जो टीचिंग मेथड है उसके यहाँ पे 20 क्वेश्चन होंगे और जो उसका वेटेज है वो 40 मार्क्स यहाँ पे रहने वाला है। तो ये आपके तीन सेक्शन में आपका साइंस का पेपर यहाँ पे डिवाइड किया गया है। पहला है आपके सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल जिसके 90 क्वेश्चन है और टोटल मार्क्स है 180। उसके बाद आता है आपके ग्रेजुएशन लेवल जिसके यहाँ पे 40 क्वेश्चन है और जो वेटेज है वो 80 मार्क्स है। उसके बाद आपका जो तीसरा सेक्शन है वो आपके आता है टीचिंग एप्टीट्यूड का, जिसके यहाँ पर 20 क्वेश्चन है और जो वेटेज है वो 40 मार्क्स है। तो आपका ये तीन पार्ट में यहाँ पे साइंस का पेपर पूरा डिवाइड किया गया है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके आप इस चीज़ को लिख भी सकते हैं, ज़्यादा डिटेल इसमें नहीं है। तो आपको मेन बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि आपका तीन सेक्शन में यहाँ पे पेपर होगा, ठीक है, जिसके अंदर जो आपका पहला सेक्शन है वो आपका क्लास इलेवन ट्वेल्थ है, उसके बाद जो दूसरा सेक्शन है वो आपका है ग्रेजुएशन लेवल का, और जो तीसरा सेक्शन है वो आपके टीचिंग एप्टीट्यूड का। तो टोटल आपका जो पेपर है वो 300 मार्क्स का यहाँ पे होने वाला है और टोटल नंबर ऑफ आपको जो क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, 150 क्वेश्चन आपको यहाँ पे टोटल देखने को मिलेंगे। ध्यान रखिएगा 150 क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन आपको यहाँ पे टोटल देखने को मिलेंगे, ठीक है। और जो इसका वेटेज रहेगा वो 300 मार्क्स रहेगा, यानी कि जो ईच क्वेश्चन है वो आपके 2 मार्क्स का यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। इनको अटेम्प्ट करने के लिए आपके पास जो टाइम ड्यूरेशन है वो आपके पास 2 आवर 30 मिनट यहाँ पे रहने वाली है। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, इस बात को भी आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो टोटल 150 क्वेश्चन है और जो मार्क्स है वो आपके 300 मार्क्स है और 3 सेक्शन है, ठीक है। ग्रेजुएशन लेवल, सीनियर और सेकेंडरी लेवल और टीचिंग एप्टीट्यूड। तो ये आपके पूरा साइंस का जो पेपर होने वाला है उसका यहाँ पे पैटर्न रहने वाला है। अब अपन यहाँ पे आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे जो आपका जो सीनियर सेकेंडरी लेवल और जो ग्रेजुएशन लेवल पे आपकी साइंस आने वाली है उसके अंदर आपके पास क्या क्या आएगा वो अपन यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। तो आपको मैं बता दूं, आपका जो यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन लेवल पे साइंस आती है इसके अंदर आपके पास तीन सब्जेक्ट यहाँ पे आएंगे। पहला है अपने पास यहाँ पे Physics, सेकेंड है अपने पास यहाँ पे केमिस्ट्री और तीसरा आपके पास है यहाँ पे बायोलॉजी। तो आपको ये तीन सब्जेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो कि आपके क्लास इलेवन ट्वेल्थ से और आपके ग्रेजुएशन लेवल से, इनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आगे अपन वीडियो पे मैं अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं जो आपका Physics वाला पार्ट यहाँ पे रहने वाला है, इसका जो syllabus है वो आपको मैं डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ। क्या टॉपिक्स आपके इलेवन ट्वेल्थ में आएंगे, क्या टॉपिक आपके ग्रेजुएशन लेवल पे आएंगे और क्या टॉपिक आपके टीचिंग एप्टीट्यूड में आएंगे। तो ये जो Physics वाला पार्ट है इसको अपन डिटेल में यहाँ पे समझने वाले हैं इस वीडियो में। Physics वाला जो आपका पार्ट है उसको मैं डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ग्रेजुएशन लेवल से कौन से यहाँ पे टॉपिक्स आएंगे और इलेवन ट्वेल्थ से आपको कौन कौन से टॉपिक यहाँ पे पढ़ने हैं। तो ये Physics वाला पार्ट अपन आगे वीडियो में पूरा यहाँ पे कंटिन्यू करने वाले हैं। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अपन Physics वाला syllabus अब यहाँ पे नेक्स्ट सेक्शन में कंप्लीट करेंगे। तो जैसा कि आप प्रीवियस सेक्शन में यहाँ पे देख चुके हैं, साइंस के अंदर आपको यहाँ पे तीन सेक्शन में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो जो पहला सेक्शन है आपके वो रहेगा क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का, जो दूसरा सेक्शन है वो आपके यहाँ पे रहेगा ग्रेजुएशन लेवल का, और जो तीसरा सेक्शन है वो आपके पास यहाँ पे रहेगा टीचिंग मेथड का। तीनों ही सेक्शन से आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
साथ ही में तीनों ही सब्जेक्ट से आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, Physics, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो जो Physics वाला पार्ट है उसका syllabus आपको मैं डिटेल में यहाँ पे समझाने वाला हूँ। पहले अपन यहाँ पे क्लास इलेवन एंड ट्वेल्थ का syllabus देख लेते हैं। उसके अंदर सबसे पहले आपको जो यहाँ पे पढ़ना है वो है फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट। इसके अंदर आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है, फंडामेंटल एंड डिराइव्ड यूनिट्स, यानी कि आपकी जो सेवन फंडामेंटल बेसिक यूनिट्स है वो आपको यहाँ पे पढ़नी है। साथ ही में डिराइव्ड यूनिट्स यहाँ पे पढ़नी है। System of units, M K S, C G S, F P S, तीनों सिस्टम आपको यहाँ पे पढ़ने हैं। मैंने मेरे चैनल पे पूरा डिटेल में पढ़ाया हुआ, अभी आप जाकर के उस वीडियो को भी देख सकते हैं। डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा। उसके बाद आपको पढ़ना है dimensional formula and dimensional equation. Second हमारे पास जो है वो है वेक्टर्स। वेक्टर्स के अंदर आपको पढ़ना है scalar and vector quantity, unit vector, addition and multiplication of vectors, यानी कि ट्रायंगल लॉ और पैरेललोग्राम लॉ भी आपको इसके अंदर पढ़ना है। उसके बाद आपके पास आएगा डिस्क्रिप्शन ऑफ मोशन, जिसके अंदर आपको motion in one dimension, uniformly accelerated motion, motion with uniform velocity, acceleration in two D, motion of object in three D और साथ ही में रिलेटिव वेलोसिटी भी आपको इसके अंदर पढ़नी है। उसके बाद आपके पास यहाँ पे आएंगे लॉज ऑफ मोशन, जिसके अंदर आपको first, second and third law of motion वो आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको इंपल्स पढ़ना है, momentum, conservation of linear momentum. तो ये टॉपिक आपको लॉज ऑफ मोशन के अंदर यहाँ पे पढ़ने हैं, ठीक है। फ्रिक्शन के अंदर आपको types of friction and laws of friction, दो चीज़ें आपको यहाँ पे पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद अपन करेंगे वर्क एनर्जी एंड पावर। इसके अंदर आपको क्या क्या टॉपिक पढ़ना है, तो पहला आपके पास है वर्क डन बाय कांस्टेंट और वेरिएबल फोर्स। कांस्टेंट फोर्स के द्वारा वर्क डन कितना होता है और वेरिएबल फोर्स के द्वारा वर्क डन कितना होता है, दोनों आपको पढ़ना है। Kinetic energy, potential energy, elastic collision in one and two dimension, gravitational potential energy, potential energy of spring यानी कि हाफ के एक्स स्क्वायर जो होती है वो भी आपको इसमें पढ़नी है। Conservation of energy, conservative and non conservative forces और power, power is equal to work upon time. तो ये सब अपन को इसमें पढ़ना है वर्क पावर एनर्जी में। काफ़ी सारे टॉपिक मैं मेरे चैनल पर पढ़ा भी चुका हूँ, जो आपको यहाँ पे वीडियोस मिल जाएगी, आप जा करके उन्हें देख सकते हैं। और आने वाले टाइम पर काफ़ी सारे टॉपिक्स भी यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। जो Physics वाला पार्ट है उसके काफ़ी सारे टॉपिक आपको मैं यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ और न्यूमेरिकल भी आपको मैं साथ साथ यहाँ पे करवाने वाला हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है रोटेशनल मोशन, जिसके अंदर आपको पढ़ना है centre of mass, its motion, rotational motion, torque, angular momentum, centripetal force, circular motion, momentum of inertia, theorem of M I and rolling motion. Moment of inertia की जो दोनों थ्योरम है वो भी आपको इसके अंदर पढ़नी है, साथ ही में रोलिंग मोशन भी आपको इसमें पढ़नी है। उसके बाद आपके पास यहाँ पे जो आएगा वो है ऑसिलेटरी मोशन, जिसके अंदर आपको पढ़ना है पीरियोडिक मोशन, एस एच एम और इस इक्वेशन, ठीक है, simple harmonic motion, kinetic energy, potential energy, concept of free forced and damped oscillation, simple pendulum, oscillation of loaded spring, ये सभी आपको ऑसिलेटरी मोशन के अंदर पढ़ना है। उसके बाद आपके पास है यहाँ पे ग्रेविटेशन। तो ग्रेविटेशन के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, जो यूनिवर्सल लॉ है ग्रेविटेशन का वो आपको पढ़ना है। साथ ही में acceleration due to gravity, G small G पढ़ना है आपको, variation of G with height with depth दोनों आपको पढ़ना है। ऑर्बिटल एंड एस्केप वेलोसिटी आपको पढ़नी है, प्लेनेटरी मोशन और Kepler law of planetary motion, ये सभी आपको पढ़ना है ग्रेविटेशन के अंदर।
उसके बाद आपके पास यहाँ पे है इलास्टिसिटी। तो इलास्टिसिटी के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, Hooke's law, Young modulus, bulk modulus, shear modulus of rigidity, application of elastic behaviour of material. तो ये सारे टॉपिक मैं पढ़ा चुका हूँ, मेरे चैनल पे आपको पूरी मिल जाएगी। इलास्टिसिटी के सारे टॉपिक मैं, मैं पढ़ा चुका हूँ, आपको मेरे चैनल पे पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से जाकर भी इन सभी टॉपिक्स को वहाँ पे पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपके जो नेक्स्ट है वो है सरफेस टेंशन। इसके अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, Archimedes principle, fluid pressure, Pascal law, molecular theory of surface tension, excess of pressure inside a drop and soap bubble, angle of contact, capillarity और डिटर्जेंट। ये सभी टॉपिक आपको सरफेस टेंशन के अंदर पढ़ने हैं। उसके बाद लिक्विड इन मोशन, यानी कि आपकी जो फ्लूइड मैकेनिक्स वाला पार्ट है उसके अंदर आपको पढ़ना है types of flow of liquid, critical velocity, coefficient of velocity, terminal velocity, Stokes law, Reynold number, Bernoulli's theorem काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बर्नौली इक्वेशन भी आपको पढ़नी है और उसकी एप्लीकेशन। उसके बाद आपको पढ़ना है केटीजी यानी कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। इसके अंदर आपको पढ़ना है law of gases, ideal gas equation PV is equal to nRT, assumptions of kinetic theory of gases, pressure exerted by gas, law of equipartition of energy, degree of freedom आपको पढ़नी है, specific heat of gases, solid and mean free path. तो ये सभी टॉपिक आपको काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में पढ़ने हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स। तो हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स के अंदर आपको पढ़ना है concept of heat, temperature, different temperature scales, thermal expansion of solid, liquid and gases, specific heat, change of state, latent heat, thermal capacity, zero and first law of thermodynamics, thermodynamic processes और सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। साथ ही में आपको पढ़ना है यहाँ पे कार्नोट साइकिल, कार्नोट इंजन और उसकी एफिशिएंसी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है रेडिएशन। तो रेडिएशन के अंदर आपको पढ़ना है modes of transmission of heat, यानी कि कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, तीनों मोड आपको यहाँ पे पढ़ने हैं। Thermal conductivity, thermal radiation, perfect black body, Newton's law of cooling, ये सभी आपको रेडिएशन के अंदर यहाँ पे पढ़ने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है वेव्स। तो वेव्स के अंदर आपको यहाँ पे पढ़ना है types of waves, wave equation, speed of progressive wave, superposition principle, beats, stationary wave, normal mode और डॉपलर इफेक्ट, ये सभी आपको वेव्स में पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास आएगा रे ऑप्टिक्स और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। इसके अंदर आपके पास है laws of reflection, reflection by plane and curved mirror, laws of refraction, total internal reflection, application उसकी, lenses, image formation by lenses, dispersion by prism, scattering of light, eye, defect of vision, microscope and telescope, ये सभी आपको पढ़ना है रे ऑप्टिक्स में। उसके बाद आपके पास यहाँ पे आ जाएगी इलेक्ट्रोस्टैटिक, जिसके अंदर आपको पढ़ना है Coulomb's law, electric field, potential due to a point charge, dipole, concept of dielectric, Gauss law और उसकी applications, electric field line, force and torque experience by dipole in uniform electric field, potential energy of a system और इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस, ये सभी आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ना है। ये सभी आपके ट्वेल्थ के सिलेबस से स्टार्ट हो रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे पढ़ना है कैपेसिटेंस। तो कैपेसिटेंस के अंदर आपके आएगा capacitance of an isolate, isolated spherical conductor, capacitor principle, parallel plate capacitor, Effect of dielectric on capacitance की डाइलेक्ट्रिक रखने पे कैपेसिटेंस में क्या फर्क पड़ेगा वो आपको पढ़ना है। सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर ये भी आपको पढ़ना है। एनर्जी ऑफ चार्ज कैपेसिटर और वान डी ग्राफ जनरेटर ये सभी आपको इसमें पढ़ना है। उसके बाद आपके आ जाएगी करंट इलेक्ट्रिसिटी, जिसके अंदर आपको पढ़ना है ओम्स लॉ, वी बराबर I R, जैसा कि आपको याद होगा। उसके बाद है टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है, कलर कोड ऑफ रजिस्टर, ये भी आपको याद रखना है, इसमें ये भी पढ़ना है colour code of resistors, series and parallel combination of resistor, ठीक है, resistivity, primary and secondary cell और उनके कॉम्बिनेशन, सेल के कॉम्बिनेशन, सीरीज और पैरेलल दोनों, किरचॉफ्स लॉ, ठीक है, केवीएल केसीएल आपको पढ़ना है, व्हीट स्टोन ब्रिज, पोटेंशियोमीटर और उसकी application, electric energy and power. फिर आएगा आपके magnetism and magnetic effect of current, जिसके अंदर आपको पढ़ना है यहाँ पे natural and man made magnet, magnetic field lines, bar magnet, magnetism, Gauss law, magnetic moment, torque on a magnetic dipole, magnetic field, magnetic induction, magnetic intensity, permeability, susceptibility, intensity of magnetization और उनके रिलेशन। फिर आपको पढ़ना है Curie law, hysteresis, B H curve, एक हिस्टेरिसिस आपके इलास्टिसिटी में भी है जिसको मैं पढ़ा चुका हूँ, आप चाहें तो उसको जाके देख सकते हैं। Classification of magnetic material, magnetic force, motion of magnetic field, Biot Savart law, ठीक है, magnetic field due to a straight conductor, circular current carrying coil, Ampere law पढ़ना है, solenoid, toroid, moving of coil, galvanometer, ammeter और वोल्टमीटर, ये सभी आपको इसके अंदर पढ़ना है। फिर आपके आ जाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसके अंदर आपको फेराडे का law, Lenz law, self induction, mutual induction, concept of electric generator, ये सभी आपको इसमें पढ़ना है। फिर आपके आ जाएगा एसी यानी कि अल्टरनेटिव करंट, इसके अंदर आपको पढ़ना है मीन और आरएमएस वैल्यू एसी की, एसी सर्किट पढ़ना है containing resistance, inductance and capacitance, series resonant circuit, ठीक है, RLC circuit, Q factor, average power of AC है ना, वोल्टलेस करंट, एलसी ऑसिलेशन और ये सब इसके अंदर पढ़ना है। ट्रांसफार्मर भी आपको इसमें पढ़ना है। उसके बाद क्या आपके आ जाएगी वेव ऑप्टिक्स। पहले अपने रे ऑप्टिक्स देखा था, अब आपके वेव ऑप्टिक्स है, इसके अंदर आपको Huygens principle, reflection and refraction, interference of light, Young double slit experiment जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, diffraction of light, single slit deflection, resolving power of optical instrument, polarization of light, Malus law, polarization of reflection, reflection and scattering, ये सभी आपको वेव ऑप्टिक्स में पढ़ना है। फिर आपके आ जाएगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट यानी कि आपके मॉडर्न Physics, जिसके अंदर आपको पढ़नी है Einstein photo electric equation, photocell, matter waves, de Broglie hypothesis जो उन्होंने दिया था वो भी आपको पढ़ना है, और डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, ये सभी आपके मॉडर्न Physics के पार्ट है, ठीक है। न्यूक्लियर Physics में आपको अंदर पढ़ना है न्यूक्लियर Physics और रेडियो एक्टिविटी, इसके अंदर पढ़ना है nuclear size, mass, defect, binding energy, ये मैं पढ़ा चुका हूँ, सारे टॉपिक मेरे आप, मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे जो मैं पढ़ा चुका हूँ। न्यूक्लियर मास मैंने पढ़ा दिया है, मास डिफेक्ट भी मैं पढ़ा चुका हूँ, बाइंडिंग एनर्जी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। Nuclear fission and fusion, nuclear reactor भी मैं पढ़ा चुका हूँ। Radioactivity, laws of disintegration, alpha beta और गामा डीकेस, ये सभी आपको पढ़ना है न्यूक्लियर Physics में। फिर आपकी आ जाएगी सॉलिड स्टेट और सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, इसके अंदर आपको पढ़ना है energy band in solids, semiconductor, PN junction diodes, diode as a rectifier, special purpose of PN junction diode, junction transistor और लॉजिक गेट्स, ठीक है। और लॉजिक गेट से रिलेटेड यदि आपको फॉर्मूला देखना है तो वो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। फिर आपको पढ़नी है ईएम वेव और कम्युनिकेशन, जिसके अंदर आपको पढ़ना है displacement current, electromagnetic wave sources, electromagnetic spectrum, Element of communication system, bandwidth of signals, transmission of medium, sky, space and wave propagation, need of modulation, production and detection of AM wave. तो ये सभी आपको पढ़ना है क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए। पूरा सिलेबस आपके पास रहने वाला है। मैंने डिटेल में आपको पूरा सिलेबस यहाँ पे बता दिया है क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का फिजिक्स वाला जो पार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे अपन देखेंगे ग्रेजुएशन वाला आपका जो पार्ट है, देख सकते हैं आप ग्रेजुएशन में आपके पास यहाँ पे सभी सब्जेक्ट है, लेकिन मैं आपको सिर्फ यहाँ पे फिजिक्स वाला यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो देख सकते हैं आप फिजिक्स का जो आपका सिलेबस है वो आपका यहाँ का कन्वर्जन ऑफ लॉ से यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, जिसके अंदर आपको पढ़ना है concept of reduced mass, concept of elastic and inelastic collisions, analysis of collision in centre of mass frame, angular momentum of system of particle, conservation of angular momentum. तो यहाँ से आपका फिजिक्स वाला पार्ट यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद आपको पढ़नी है यहाँ पे ऑसिलेटरी मोशन, जिसके अंदर damped harmonic motion, damped harmonic oscillator, power dissipation, quality factor, driven harmonic oscillator. फिर वेव्स आपको पढ़नी है, वेव्स के अंदर आपको पढ़ना है speed of transverse wave on uniform string, speed of longitudinal wave in fluid, energy density, energy transmission in waves. फिर आपको पढ़नी है केटीजी, इसके अंदर आपको पढ़ना है distribution of molecular speed, most probable speed, average speed, RMS speed, ये तीनों हैं, इन सभी के फॉर्मूलाज भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। मीन फ्री पाथ और थर्मल कंडक्टिविटी। फिर आपको पढ़ना है इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, इसके अंदर आपके पास यहाँ पे coherence, analytical treatment of interference. फिर आपको पढ़ना है thermal and electrical property of solid, जिसके अंदर क्लासिकल थ्योरी को theory of specific heat of solid पढ़नी है आपको, बैंड थ्योरी पढ़नी है, मेटल इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर और elementary areas of super conductivity. तो ये सभी टॉपिक्स आपको आपके ग्रेजुएशन लेवल पे पढ़ने हैं। तो आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन लेवल का आपका जो सिलेबस है वो काफ़ी कम है, ज़्यादा सिलेबस नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ ट्वेल्थ का जो सिलेबस है वो आपका मेजर पार्ट यहाँ पे रखता है, ठीक है। उसके बाद आपके पास जो नेक्स्ट स्टेप आपके टीचिंग मेथड के यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे, आप इनको डिटेल में पढ़ सकते हैं। टीचिंग मेथड के अंदर क्या क्या सिलेबस है मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, जहाँ से जाकर के आप इस सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं। टीचिंग मेथड से आपके पास यहाँ पे 20 क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो मैंने आपको फिजिक्स का सिलेबस बता दिया है क्लास इलेवन एंड ट्वेल्व का डिटेल में, और ग्रेजुएशन लेवल का सिलेबस भी मैंने आपको बता दिया है। इसके अंदर तीनों सब्जेक्ट से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। फिजिक्स वाला अपन ने यहाँ पे डिटेल में देख लिया है। आप चाहें तो पूरा साइंस का सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। यदि वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। आने वाले टाइम पे अपन फिजिक्स के काफ़ी सारे टॉपिक यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, जो कि आपको second grade में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। काफ़ी ज़्यादा न्यूमेरिकल भी मैं यहाँ पे करवाने वाला हूँ। यदि वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching, please like से subscribe my YouTube channel.